दोस्तों, आप सभी को पता है लास्ट डेट चल रही है for filing income tax return financial year 22-23 यानी असेसमेंट ईयर 23-24 के लिए। बिलेटेड Income Tax Return आप फाइल कर सकते हैं कुछ लेट फीस के साथ। अगर आपकी इनकम 5 लाख से कम है तो 1000 की लेट फीस लगेगी आपको, 5 लाख से ज्यादा है तो 5000 की लेट फीस लगेगी। अगर आपने ऑलरेडी रिटर्न फाइल कर दिया है तो उस केस में आप रिवाइज करना चाहते हैं अपनी रिटर्न को, अगर उसमें कुछ गलतियां हुई है तो रिवाइज रिटर्न की भी डेट 31 दिसंबर है। दोस्तों 31 दिसंबर आखिरी मौका है आपको अपनी Income Tax Return file करने का। इसके बाद आप अपडेटेड रिटर्न ही फाइल कर पाएंगे, वो भी 1 अप्रैल 2024 से। लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर आपका कोई रिफंड बनता है या फिर अगर आपको कोई ज्यादा टैक्स नहीं देना है तो उस केस में आप बिलेटेड रिटर्न में जा सकते हैं, क्योंकि अपडेटेड रिटर्न में आपको एडिशनल टैक्स देना पड़ जाता है और अपडेटेड रिटर्न में आपको रिफंड का भी बेनिफिट नहीं मिलता है। तो ध्यान रखिएगा, अगर रिफंड का बेनिफिट लेना है, टैक्स कम लेना है तो उस केस में आप बिलेटेड रिटर्न या अपने रिटर्न को अगर रिवाइज करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। ये भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। दोस्तों आइए अब हम आपको बात करते हैं Income Tax Department द्वारा 29 दिसंबर 2023 को एक ट्वीट किया गया और इस ट्वीट के अंदर बताया गया कि जो भी नॉन फाइलर है उन लोगों के पास अब फाइनल चांस है, लास्ट चांस है अपनी Income Tax Return file करने का फॉर द असेसमेंट ईयर 23-24 के अंदर। इस, अ, जो ट्वीट के अंदर जो मैसेज दिया गया है सभी टैक्स पेयर को, जिसके लिए जो भी नॉन फाइलर है, जो भी नॉन फाइलर है अपनी Income Tax Return file नहीं कर रहे, उन लोगों के लिए खास करके ये मैसेज दिया गया है। अब दोस्तों इस ट्वीट की अगर बात करें तो Income Tax Department ने यह बताया है कि कौन है नॉन फाइलर, यानी who is non filer, जिसके बारे में इन्होंने डेफिनेशन दी है कि ऐसे टैक्स पेयर जिन्होंने अपने असेसमेंट ईयर 23-24 की Income Tax Return तो फाइल नहीं करी अभी तक, लेकिन उनके लार्ज वॉल्यूम ट्रांजैक्शन है, उनके बहुत सारे ऐसे ट्रांजैक्शन है जो हुए हैं लेकिन अभी तक अपनी Income Tax Return file नहीं करी है। तो दोस्तों Income Tax Department द्वारा ऐसे पॉसिबल आइडेंटिफाइड किए गए हैं टैक्स पेयर, ऐसे नॉन फाइलर्स आइडेंटिफाइड किए गए हैं Income Tax Department द्वारा, उनके पास लिस्ट है, उनके पास नाम है, लेकिन वो अभी तक वेट कर रहे हैं कि सामने से जो टैक्स पेयर है वो खुद ही अपनी Income Tax Return file कर दे, जिसके लिए उन्होंने कम्युनिकेशन किया है ईमेल के द्वारा, एसएमएस के द्वारा ऐसे टैक्स पेयर को जिनके Income Tax Return बाकी है पर उन्होंने ट्रांजैक्शन, लार्ज ट्रांजैक्शन किए हैं। हो सकता है कि आपने बैंक में बहुत सारे ट्रांजैक्शन किए हो या आपने स्टॉक मार्केट में ट्रांजैक्शन किए हो, तो दोस्तों ये सभी ट्रांजैक्शन आपके एआईएस के अंदर रिफ्लेक्ट होते हैं, Income Tax Department के पास सीधी आपकी इंफॉर्मेशन पहुंच जाती है। तो कभी भी यह मत सोचिएगा कि अगर हम Income Tax Return file नहीं करेंगे तो सरकार हमें नहीं पकड़ पाएगी, ऐसा नहीं है। Income Tax Department के पास आपका पैन होता है और उस पैन के बेसिस पर आपके सभी ट्रांजैक्शन ट्रैक कर लिए जाते हैं, इसी बेसिस पर आपको जो है नोटिस भेजी जाती है। तो दोस्तों जो लोग अभी तक अपनी Income Tax Return file नहीं करी है तो जल्द से जल्द अपनी Income Tax Return जो है वो फाइल जरूर कर ले। आखिरी डेट होगी 31 दिसंबर 2023। आइए अब बात करते हैं जिन लोगों के हाई वॉल्यूम ट्रांजैक्शन है, रिटर्न फाइल नहीं करी है तो उन लोगों को क्या करना होगा।
दोस्तों, सबसे पहले अगर उन्होंने अपना लॉगिन अगर रजिस्टर नहीं करवाया है इनकम टैक्स पोर्टल पर, तो सबसे पहले पोर्टल पर जाकर आप रजिस्टर करवा लें। लॉगिन करने के बाद आपको कंप्लायंस पोर्टल पर जाना है और कंप्लायंस पोर्टल पर अपना रिस्पॉन्स सबमिट करना है। और अगर आपको जरूरत लगती है कि इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करनी है तो आपको इनकम टैक्स रिटर्न भी उसमें फाइल करनी पड़ सकती है। ध्यान रखिएगा, अगर आप इस चीज को इग्नोर कर देते हैं, रिटर्न फाइल नहीं करते और आपके लास्ट ट्रांजैक्शन पड़े हुए होते हैं, आपके एआईएस के अंदर रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, आपने कंप्लायंस पोर्टल पर कोई फीडबैक नहीं दिया, तो उस केस में Income Tax Department आप पर कार्रवाई कर सकता है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके ऐसे कोई ट्रांजैक्शन है तो उन ट्रांजैक्शन को जानने के लिए भी आपको इनकम टैक्स पोर्टल पर जाकर लॉगिन कर लेना है। एआईएस के अंदर जाकर आप चेक कर सकते हैं कौन से कौन से ऐसे हाई वॉल्यूम ट्रांजैक्शन है जो आपके पैन बेसिस पर दिखा रहे हैं। इसके अलावा कंप्लायंस पोर्टल पर जा सकते हैं कि क्या फीडबैक आपसे मांगा जा रहा है। अगर आप ऐसा नहीं करते तो उस केस में आपको नोटिस आ सकती है Income Tax Department द्वारा, आपको परेशान होना पड़ सकता है। तो गलती ना करें, जल्द से जल्द अपने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करें। 31 दिसंबर 2023 इसकी आखिरी डेट है। आखिरी डेट आने से पहले पहले ही अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर दें। बिलेटेड इनकम टैक्स रिटर्न आप फाइल कर सकते हैं, रिवाइज इनकम टैक्स रिटर्न भी आप फाइल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।